Hello world, it's Hatim Tekri. Guys, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Function Currying के बारे में। ये Function Currying बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है interview पर्सपेक्टिव से, और ये हमारी interview प्लेलिस्ट की वीडियो है। अगर आप या आपका कोई दोस्त interview की प्रिपरेशन कर रहा है तो इस प्लेलिस्ट को फॉलो कर लेना। इस प्लेलिस्ट को फॉलो करने के बाद आप बहुत ही अच्छी तरीके से interview में परफॉर्म कर पाओगे। सो गाइज, आज इस वीडियो में हम Function Currying के बारे में बात करेंगे। Function Currying क्या होता है, किस तरीके से Function Currying वर्क करता है, किस तरीके से आप एक नॉर्मल फंक्शन को currying fuction के अंदर कन्वर्ट कर सकते हो, और क्यों हमें ये currying function यूज़ करना चाहिए, और क्या इसका, इसका नीड क्या है, इसका यूज़ केस क्या है, वो हम इस वीडियो में देखेंगे। So without wasting the time, let's get started. Guys, function currying को समझने के लिए सबसे पहले हम गूगल में देखेंगे कि गूगल में इसकी क्या डेफिनेशन है, और उसके बाद हम एग्जाम्पल के साथ मैं आपको समझाऊंगा कि किस तरीके से एक currying fuction किस तरीके से दिखता है और किस तरीके से एक नॉर्मल फंक्शन को आप currying fuction के अंदर कन्वर्ट कर सकते हो, और ये currying function का क्या यूज़ है। So let's start the definition. Guys, Google के ऊपर इसकी जो डेफिनेशन है वो ये है, currying simply means evaluating function with multiple argument and decomposing them into a sequence of functions with single argument. मतलब कि एक फंक्शन है, उसके अंदर मल्टीपल आर्ग्यूमेंट्स है, उसको डीकम्पोज करना, उसको चेंज करना मल्टीपल फंक्शन के अंदर, और हर फंक्शन के अंदर सिंगल आर्ग्यूमेंट है, और इस multiple function with single argument is called currying. इसको ही हम बोलते हैं currying fuction. एक नॉर्मल फंक्शन जहाँ पे कि हम एक फंक्शन के अंदर मल्टीपल आर्ग्यूमेंट्स गेट कर रहे हैं, उसको चेंज करना मल्टीपल फंक्शन के अंदर, और हर फंक्शन के अंदर हम एक आर्ग्यूमेंट गेट करेंगे, इस पार्ट को हम बोलेंगे Function Currying. अगर दूसरे वर्ड में बोले, in other words currying is when function instead of taking all argument at one time take the first argument in one, return a new function which take a second one and return a new function which take third one and etc. मतलब कि अगर हमारे पास एक फंक्शन है जो कि तीन आर्ग्यूमेंट गेट कर रहा है, तो उसको हम कन्वर्ट करेंगे instead of taking three argument at a time. मतलब कि तीन आर्ग्यूमेंट एक साथ एक फंक्शन में लेने की बजाय हम उसको चेंज करेंगे। एक फंक्शन होगा जो कि एक आर्ग्यूमेंट गेट करेगा और वो फंक्शन दूसरा फंक्शन रिटर्न करेगा जो कि सेकंड आर्ग्यूमेंट गेट करेगा, और वो सेकंड फंक्शन मतलब कि सेकंड नेस्टेड फंक्शन वो एक दूसरा फंक्शन रिटर्न करेगा जो कि थर्ड आर्ग्यूमेंट गेट करेगा। तो इस तरीके से हम एक फंक्शन जहाँ पे कि हम तीन आर्ग्यूमेंट पास कर रहे हैं उसको कन्वर्ट कर लिया तीन अलग अलग फंक्शन के अंदर, और हर फंक्शन एक आर्ग्यूमेंट गेट कर रहा है।
गाइज ये थोड़ा कंफ्यूजिंग लग रहा होगा, लेकिन जब हम एग्जांपल देखेंगे तो आपको ये ये डेफिनेशन, ये स्टेटमेंट क्लियर हो जाएगा। ओके गाइज, तो ये गूगल के हिसाब से हमने डेफिनेशन देखी और उसको समझा कि इसका मीनिंग क्या होता है। अब हम इसका एग्जाम्पल देखेंगे जिससे कि आपको और क्लियर होगा कि Function Currying क्या है। So let's start the example. सबसे पहले हम एक नॉर्मल फंक्शन क्रिएट करेंगे जहाँ पे कि हम तीन आर्ग्यूमेंट गेट करेंगे। ओके, हमने एक फंक्शन क्रिएट किया है ऐड नाम से। ओके, जहाँ पे कि हमने ए, बी और सी को एज ए पैरामीटर गेट कर रहे हैं और हम रिटर्न कर रहे हैं A plus B plus C, मतलब कि इन तीनों का सम हम रिटर्न कर रहे हैं। ओके गाइस, चलिए पहले इस फंक्शन को रन करते हैं और चेक करते हैं परफेक्टली वर्क कर रहा है कि नहीं। कंट्रोल एस सेव, इसको करेंगे गो लाइव। सॉरी, हमें यहाँ पर गेट भी करना होगा sum. Okay, one comma two comma three करेंगे console dot log sum, control S save. देखिए कंसोल में आए, सॉरी सॉरी सॉरी, ये सिक्स प्रिंट हो गया। ओके गाइस, तो perfectly one plus two plus three six print हो रहा है। ओके, अब ये तो एक नॉर्मल फंक्शन है, ये एक नॉर्मल फंक्शन है। अब इस फंक्शन को हम Currying fuction में कन्वर्ट करेंगे। ओके गाइस, तो चलिए सबसे पहले डेफिनेशन के हिसाब से यहाँ पे हम सिर्फ एक ही आर्ग्यूमेंट पास करेंगे। ओके, और ये फंक्शन रिटर्न करेगा दूसरा फंक्शन जहाँ पे कि हम सेकंड आर्ग्यूमेंट को गेट करेंगे। ओके गाइस, और ये सेकंड फंक्शन मतलब कि ये जो फंक्शन है, ये वाला फंक्शन, ये वाला फंक्शन एक और फंक्शन रिटर्न करेगा, क्योंकि हमें तीन आर्ग्यूमेंट को सेट करना है, राइट। तो हमें तीन फंक्शन क्रिएट करने होंगे। सबसे पहला फंक्शन जो कि ए को गेट कर रहा है, दूसरा फंक्शन जो कि बी को गेट कर रहा है। अब यहाँ पे ये दूसरा फंक्शन रिटर्न करेगा तीसरा फंक्शन जो कि सी को रिटर्न करेगा। ओके, अब यहाँ पे हम रिटर्न करेंगे इन तीनों का sum A plus B plus C.
अब गाइज यहाँ पे ये जो तीसरा फंक्शन है उसके अंदर सी गेट कर रहे हैं और उसके अंदर हम a plus B plus C कर रहे हैं। ओके, अब ये ए फंक्शन तो इस फंक्शन के अंदर नहीं है, ये तो इसके ऊपर वाले के ऊपर वाले फंक्शन में, मतलब कि पेरेंट के पेरेंट फंक्शन में ये ए वेरिएबल है। तो वो किस तरीके से इस थर्ड ने, नेस्टेड फंक्शन के अंदर एक्सेस होगा? अगर आपको गाइज ये नहीं पता है तो आप मेरी क्लोजर और होस्टिंग वाली वीडियो देख लेना। मैंने प्लेलिस्ट की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी है। इस प्लेलिस्ट में एक वीडियो है क्लोजर नाम से, क्लोजर इन JavaScript. तो ये कॉन्सेप्ट समझ लेना, उस कॉन्सेप्ट को समझने के बाद आपको पता चल जाएगा किस तरीके से ए और बी इस नेस्टेड फंक्शन के अंदर जहाँ पे कि हम सी को गेट कर रहे हैं वहाँ पे एक्सेसिबल होगा। ओके गाइस, तो यहाँ पे a plus B plus C कर रहे हैं, राइट। तो ये क्लोजर कॉन्सेप्ट से ये ए और बी इस फंक्शन के अंदर एक्सेसिबल होगा। ओके, अब इस फंक्शन को कॉल कैसे करना है? अब हमें इस फंक्शन को इस तरीके से कॉल नहीं करना है। इस फंक्शन को हम सबसे पहले यहाँ पे वन पास करेंगे। ओके गाइस, अब ये एक दूसरा फंक्शन रिटर्न करेगा, फंक्शन टू। ओके, ये ऐड फंक्शन जहाँ पे कि हमने वन पास किया है वो फंक्शन टू रिटर्न करेगा। ओके गाइस, अब इस फंक्शन टू को हम कॉल करेंगे जो कि फंक्शन थ्री रिटर्न करेगा, F three, right. Function two में हम पास करेंगे टू, राइट। ये वन टू कोई फिक्स नहीं है, तो आप, आप आपकी मर्जी, आप खुद भी पास कर सकते हो, लेकिन जो हमने फर्स्ट एग्जांपल में देखा वही हम यहाँ पास कर रहे हैं, जिससे कि आपको क्लियर समझ आएगा। ओके गाइस, और यहाँ पे हम अब सम क्रिएट करेंगे, sum equal to F three और यहाँ पे हम थ्री पास करेंगे। ओके गाइस, सबसे पहले हमने ऐड को कॉल किया और ये ऐड फंक्शन एक दूसरा फंक्शन रिटर्न कर रहा है जिसको हमने एफ टू में सेव करवाया। अब ये एफ टू के अंदर हमने टू पास किया और ये एफ टू फंक्शन तीसरा फंक्शन रिटर्न कर रहा है। देखिए ये ये जो ऐड फंक्शन है वो ये फंक्शन रिटर्न कर रहा है और ये दूसरा फंक्शन, ये जो फंक्शन है ये वाला फंक्शन जहाँ पे हम बी पास कर रहे हैं, तो ये वाला फंक्शन ये तीसरा फंक्शन पास कर रहा है, राइट गाइस। तो यहाँ पे हमने एफ थ्री के अंदर थ्री पास किया और यहाँ पे हमें सम मिलेगा। अब देखिए गाइस, हम इस सम को वापस कंसोल करते हैं तो ये परफेक्ट इस सिक्स प्रिंट हो जाएगा। देखिए कंट्रोल एस सेव, और यहाँ पे इसको रिफ्रेश करेंगे, देखिए गाइस ये वापस से कंसोल में सिक्स परफेक्टली प्रिंट हो गया है। ओके गाइस, अब हम इसको एक लाइन में भी कॉल कर सकते हैं। देखिए अब हम इस इसको एक लाइन में कॉल करें, इसको कमेंट करते हैं और यहाँ पे let sum is equal to add one two और थ्री।
ओके गाइस, और अब हम इस सम को वापस कंसोल करेंगे तो परफेक्टली ये सिक्स प्रिंट करेगा। देखिए यहाँ पे हमने एक साथ कॉमा लगा के हमने आर्ग्यूमेंट पास नहीं किए, हम अलग अलग ब्रैकेट लगा के आर्ग्यूमेंट पास कर रहे हैं। मतलब कि ये ऐड फंक्शन एक फंक्शन रिटर्न करेगा जिसको हम कॉल कर रहे हैं इस वे में। अब ये वाला स्टेटमेंट एक और फंक्शन रिटर्न करेगा जिसको हम कॉल कर रहे हैं इस वे में। ओके गाइस, इसी को बोलते हैं Function Currying, कि हम एक साथ तीन आर्ग्यूमेंट पास नहीं करना पड़ेगा और अलग अलग टाइम पे आप अलग अलग आर्ग्यूमेंट पास कर सकते हो। ओके गाइस, अब अब इसका यूज़ केस क्या है और ये किस सिनेरियो में ये काम लगता है वो हम आगे बात करेंगे। ओके, तो ये भी परफेक्टली सिक्स प्रिंट करेगा। चलिए देखते हैं, कंट्रोल एस सेव, देखिए रिफ्रेश, देखिए ये भी परफेक्टली सिक्स प्रिंट कर रहा है, राइट। मतलब कि आप Function Currying को एक लाइन में भी कॉल कर सकते हो और मल्टीपल लाइन पे कॉल करना है, अलग अलग जगह पे आपको यूज़ करना है अलग अलग आर्ग्यूमेंट के साथ, तो वो भी आप कर सकते हो। अब गाइस इसका यूज़ क्या है वो मैं आपको समझाता हूँ। देखिए इस वाले एग्जाम्पल के अंदर आपको ज़्यादा समझ आएगा कि इसका यूज़ केस क्या है। अब ये वाला जो एग्जाम्पल है जहाँ पे कि हमने सबसे पहले ऐड फंक्शन को कॉल किया, ओके, वहाँ पे हमने सिर्फ एक ही पैरामीटर को पास किया है, एक ही आर्ग्यूमेंट को एक ही पैरामीटर को पास किया है। ओके, अब उसके बाद फ्यूचर में यहाँ पे हमने 10 से 15 लाइन का कोड लिखा और उसके बाद हम इस फंक्शन टू को यूज़ कर रहे हैं दूसरे पैरामीटर से, राइट। और उसके 10 से 15 लाइन के बाद हम इस तीसरे फंक्शन को यूज़ कर रहे हैं तीसरे पैरामीटर के साथ। मतलब कि आप अलग अलग टाइम पे अलग अलग पैरामीटर पास कर सकते हो अलग अलग जगह पे, और जो पहले का जो पैरामीटर, पहले आपने जो पैरामीटर पास किया ये वन जो आपने पास किया है वो इस ऐड फंक्शन के अंदर स्टोर रहेगा। वो किससे स्टोर रहेगा? वो स्टोर रहेगा क्लोजर मैकेनिज्म से। क्लोजर की हेल्प से वो प्रीवियस जो भी पैरामीटर हमने पास किया है, यहाँ पे फंक्शन थ्री पे अगर हम आएंगे तो ऊपर जो हमने दो पैरामीटर पास किए हैं वो इस ऐड फंक्शन के अंदर स्टोर रहेगा। ओके गाइस, तो उसके लिए आपको क्लोजर समझना पड़ेगा, तभी आपको ये समझ आएगा कि किस तरीके से ये वेरिएबल अंदर स्टोर रहेंगे इसके अंदर, ऐड के अंदर। ओके, तो यही यूज़ केस है Function Currying का कि हम इसे मल्टीपल जगह पे अलग अलग आर्ग्यूमेंट से हम इसको कॉल कर सकते हैं। यहाँ पे कोई ज़रूरी नहीं है कि हमें एक साथ तीन पास ही करना है। अगर जो फर्स्ट एग्जांपल था जहाँ पे कि हम एक फंक्शन के अंदर एक साथ तीन आर्ग्यूमेंट, तीन पैरामीटर पास कर रहे हैं, तो वहाँ पे तो कंपलसरीली हमें जब उस फंक्शन को कॉल कर रहे हैं तब तीन पैरामीटर पास करना कंपलसरी है।
और अगर हमारे पास वो तीनों तीन पैरामीटर नहीं है, मतलब कि जो दूसरा और तीसरा पैरामीटर है वो हमारे पास अभी मिला ही नहीं है, वो हमें फ्यूचर में मिलेगा थोड़ा कोड एग्जीक्यूट करने के बाद, तो हम उस केस के अंदर उस वन को हमें किसी और जगह पे स्टोर करना होगा और फिर उस वन को कंटिन्यू कंटिन्यू स्टोर करते जाना है, करते जाना है, और फिर उस लाइन के अंदर वन और टू को स्टोर करना, मतलब कि ए और बी को वापस से कंटिन्यू स्टोर करते जाओ करते जाओ, जब तक कि सी सी वाला वेरिएबल हमें ना मिले तब तक उन दोनों को स्टोर करते जाओ और फिर सी को साथ में लेके एक साथ फंक्शन को एग्जीक्यूट करो। लेकिन ये हमें ना करना पड़े, उसी लिए ये Function Currying इंट्रोड्यूस हुआ और, और यही यूज़ केस है Function Currying का कि हम वैल्यूज़ को फंक्शन के अंदर स्टोर कर कर सके और उस वैल्यू को, उस लॉजिक को हम फ्यूचर में यूज़ कर सके, राइट। वो हमें लॉजिक याद ना रखना पड़े कि भाई ये लॉजिक हमने यहाँ पे यूज़ किया है तो अब इसको कंटिन्यू याद करते रहो, याद करते रहो, मतलब कि उस उसको कंटिन्यू कोड में स्टोर करते रहो, स्टोर करते रहो, उसके बाद वापस उसको कॉल करो, वापस स्टोर करते रहो, ऐसा नहीं करना होगा। ये Function Currying की मदद से आप एक बार फंक्शन क्रिएट करोगे और एक फंक्शन सिर्फ एक ही आर्ग्यूमेंट गेट करेगा और उसके अंदर नेस्टेड फंक्शन होगा जो कि अलग अलग मैकेनिज्म वर्क करेगा और उसको आपको और उस उसको आप अलग अलग जगह पे कोड के अलग अलग जगह पे आप यूज़ कर सकते हो। गाइज अगर आपको अभी भी क्लियर ना हुआ हो कि Function Currying क्या है तो इस वीडियो को वापस देखना। अगर मैं इसको रैप अप करूँ तो यही है कि एक फंक्शन है जिसमें कि हम मल्टीपल आर्ग्यूमेंट पास कर रहे हैं, उसको हम डीकम्पोज करेंगे, उसको हम कन्वर्ट करेंगे, उसको हम चेंज करेंगे, multiple function and every function with single argument. Okay guys, इस वे में हम उसको कन्वर्ट करेंगे और इसी वे को Function Currying बोलते हैं। और Function Currying को हम इस एक लाइन में भी कॉल कर सकते हैं इस तरीके से। तो हम इस तरीके से Function Currying को एक लाइन में भी कॉल कर सकते हैं। सिर्फ हमें मल्टीपल राउंड ब्रैकेट दे रहे हैं और, और हर राउंड ब्रैकेट में हम एक पैरामीटर को पास करेंगे। अब ये Function Currying में एक और कॉन्सेप्ट है, वो हम इसकी नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। यहाँ पे इस एग्जांपल में हमने इस Function Currying को सिर्फ तीन पैरामीटर में बाउंड किया है, राइट, कि इस ऐड फंक्शन के अंदर हम सिर्फ तीन पैरामीटर ही पास कर सकते हैं, मतलब कि एक बार एक पास किया, दूसरी बार दूसरा और फिर तीसरा। इसमें हम फोर्थ पैरामीटर पास नहीं कर सकते क्योंकि हमने इसको तीन पैरामीटर के अंदर बाउंड किया है, क्योंकि हमने ऐड के अंदर एक फंक्शन रिटर्न किया है और उस फंक्शन के अंदर एक दूसरा फंक्शन रिटर्न हो रहा है और उसके बाद कोई फंक्शन रिटर्न नहीं हो रहा है। उसका मतलब कि हम सिर्फ तीन बार ही इस फंक्शन को यूज़ कर सकते हैं। लेकिन अगर रिक्वायरमेंट ऐसी हो कि हमें इनफाइनाइट टाइम इसको यूज़ करना है तो उसके लिए एक और कॉन्सेप्ट समझना पड़ेगा, वो हम इसकी नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तो गाइज़ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और नोटिफिकेशन बेल को क्लिक कर लेना, जिससे कि मेरे आने वाली नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए।
और गाइज अगर आप इंटरव्यू की प्रिपरेशन कर रहे हो तो इस प्लेलिस्ट को फॉलो कर लेना, मैंने प्लेलिस्ट के लिंक डिस्क्रिप्शन में दी है। So that's it for this video, I will see you in the next one.